Hello everyone, welcome back to my channel creative Vinni. आज हम यहाँ पर सादे ब्लाउज की drafting करेंगे। इससे पहले हमने सादे ब्लाउज की जो मेज़रमेंट है, नाप लेकर मैंने अस्तर पर आपको बताया था कि ब्लाउज पर किस तरह से नाप लगानी है और कटिंग करनी है। तो आज यहाँ पर हम theory sikhenge. देखिए, अगर आपको ब्लाउज की कटिंग और सिलाई सीखनी है तो साथ ही साथ आपको नोट्स भी बनाने होंगे, ताकि आपके नोट्स अगर कुछ आपको आप भूल जाएं और या फिर आपको कटिंग करनी हो तो आप इसमें देखकर कर सके। तो साथ ही साथ आपको इस तरह से नोट भी बनाने होंगे। सबसे पहले हम यहाँ पर देख लेते हैं ब्लाउज की theory, किस तरह से आपको theory लिखनी है, theory में किन किन चीज़ों के किन किन नाप की मेज़रमेंट की आपको आवश्यकता होगी वो हम सबसे पहले देख लेते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले है ब्लाउज की लंबाई। देखिए, ब्लाउज की लंबाई, ब्लाउज की लंबाई किस तरह से आपको लेनी है। ब्लाउज की लंबाई प्लस एक इंच। देखिए, अगर हमें रेडी ब्लाउज, बना हुआ ब्लाउज, जो रेडी ब्लाउज है वो चौदह इंच का चाहिए होगा तो हमें एक इंच एक्स्ट्रा लेना होगा, क्योंकि हम शोल्डर में और नीचे पट्टी में हम दबाते हैं तो हमें एक इंच ज़्यादा लेना होगा, तब जाके हमें, अगर हम पंद्रह इंच लंबाई लेंगे ब्लाउज की कटिंग करते समय तो हमें रेडी वो चौदह इंच मिलेगा। तो हमें जितनी भी ब्लाउज की रेडी लंबाई चाहिए उसमें एक इंच प्लस हम कर लेंगे। जैसे हमने तेरह इंच चाहिए तो हम पूरी लंबाई उसकी कटिंग करते समय चौदह इंच रखेंगे, या फिर चौदह इंच चाहिएगी तो पंद्रह इंच रखेंगे। हमारा है बत्तीस इंच, चेस्ट हमारा बत्तीस इंच है, इसका हमें चौथा भाग निकालना है। चौथा भाग कैसे निकालेंगे हम? चेस्ट, जो हमारा चेस्ट है, देखिए यहाँ पर हमारा चेस्ट कितना है, बत्तीस इंच। तो बत्तीस इंच को हम चार से भाग देंगे। जितना भी आपका चेस्ट हो, तीस इंच, बत्तीस इंच, चौंतीस इंच, उसको हम चार से भाग देंगे। ऐसे ही हम चेस्ट निकालेंगे और कमर भी ऐसे ही निकालेंगे। तो चार से भाग देंगे, बत्तीस में हम चार से भाग देंगे तो आ जाएगा हमारा आठ इंच। अब आठ इंच में हमें ये हमारा हो गया चेस्ट का निशान। अब इसके बाद आठ इंच के अलावा हमें एक्स्ट्रा कपड़ा लेना होता है, इसको हम सिलाई मार्जिन बोलते हैं। आठ इंच पर हमारा फिटिंग का निशान लगेगा। इसके बाद हमें सिलाई मार्जिन रखना पड़ता है ताकि हम वहाँ फिटिंग की सिलाई लगा सकें। और है तो डेढ़ या दो इंच का आप सिलाई मार्जिन रख सकते हैं। अगर आप बिना टुक्की वाला ब्लाउज़ बना रहे हैं तो उसमें आप डेढ़ से दो इंच का सिलाई मार्जिन रख सकते हैं, और अगर आप टुक्की वाला बना रहे हैं तो या एक या डेढ़ इंच का सिलाई मार्जिन रखिए, उसमें हम ज़्यादा सिलाई मार्जिन नहीं रखते हैं। इसमें हम टक्स लगाते हैं, इसीलिए जो हमारा सिलाई मार्जिन होता है वो ज़्यादा होता है बिना टुक, टुक्की वाले ब्लाउज में। ठीक है, यहाँ हम टक्स वाले जितने भी प्रिंस कट ब्लाउज बनाएंगे उनका सिलाई मार्जिन हम ज़्यादा ही रखेंगे, एक या डेढ़ इंच से ज़्यादा। अब इसके बाद हमारा आ जाता है कमर। कमर हमारी है, हमें कमर का नाप चाहिए। कमर हमारी है थर्टी इंच। थर्टी इंच का हम चौथा भाग करेंगे, इसे भी चार से भाग देंगे तो आ जाएगा साढ़े सात इंच। अब साढ़े सात इंच हमारा फिटिंग का नाप हो गया। अब इसके बाद हमें देना है हमें सिलाई मार्जिन। तो सिलाई मार्जिन इसमें भी हम डेढ़ से दो इंच तक सिलाई मार्जिन दे सकते हैं, क्योंकि हम पीछे भी टक्स लगाते हैं। आपको पता होगा जब आ, हमारी जो कमर वाला भाग रहता है, हम आगे भी और पीछे भी टक्स लगाएंगे। ये हमारा सिम्पल ब्लाउज है, इसमें हम किसी तरह का बेल्ट या फिर टुक्की नहीं लगाएंगे।
तो इसमें हम पीछे भी टक्स लगाएंगे और आगे भी टक्स लगाएंगे, इसीलिए आधा आधा इंच का मार्जिन हमें टक्स का भी लेकर इसमें चलना होगा। तो डेढ़ से दो इंच हम इसमें मार्जिन रखेंगे, यानी कि हमारा जो कमर है वो तीस इंच है तो उसमें डेढ़ इंच प्लस करेंगे तो हमारा हो जाएगा नौ इंच। देखिए तीस इंच का चौथा भाग साढ़े सात इंच तो हमारा आ गया कमर का चौथा भाग, प्लस उसमें डेढ़ इंच तो हमारा जो कमर हम निशान लगाएंगे वो नौ इंच पर लगाएंगे। अब इसके बाद आ जाता है हमारा शोल्डर। शोल्डर हमारा कितना है, बॉडी से प्राप्त शोल्डर, जितना भी बॉडी से नापने के बाद आपको शोल्डर आता है। बॉडी से कैसे नापेंगे आप, जैसे आपकी कंधी है जहां आपको फील होता है, जो हमारी हड्डी होती है कंधी पर, वहाँ से लेकर दूसरी हड्डी तक हमारा शोल्डर होता है। तो जितना हमारा शोल्डर रहेगा उसको हम दो से भाग दे देंगे। जैसे हमें चौदह हमारा शोल्डर आया नापने पर, बॉडी मेजरमेंट लेने पर हमारा चौदह आया, तो उससे दो से हम भाग दे, दे देंगे तो कितना आ जाएगा, सात इंच। अब सात इंच हमारा अगर हम ब्लाउ, ब्लाउज बना रहे हैं तो इसमें हम माइनस करेंगे ज़ीरो पॉइंट फाइव इंच, आधा इंच हमें माइनस करना। अगर हम कुर्ती या फिर कोई और ड्रेस बनाएंगे तो हमें जितना शोल्डर आएगा उसका आधा हम ले लेंगे, लेकिन हम ब्लाउज बना रहे हैं इसमें शोल्डर हमारे छोटे होते हैं तो हम इसमें से आधा इंच माइनस कर देंगे, यानी हमारा जो शोल्डर का निशान हम लगाएंगे वो साढ़े छः इंच पर लगाएंगे। नोट भी लिख लीजिए कि नोट ब्लाउज़ में हमें ज़ीरो पॉइंट फाइव इंच माइनस करना होगा। शोल्डर में हमें अगर हम ब्लाउज बना रहे हैं तो हमारा जो भी दो से भाग देने के बाद जो भी शोल्डर हमें मिला है उसमें हम आधा इंच माइनस करेंगे, आधा या पौन इंच हम उसमें माइनस कर देंगे। इसके बाद हमारा आर्म होल, आर्म होल हमारा सिक्स पॉइंट फाइव इंच, नेक हमारी है तीन इंच चौड़ाई, नेक की जो चौड़ाई लेंगे हम तीन इंच और लंबाई हम क्लाइंट के अनुसार या अपने अनुसार रखेंगे। हमें कितना, अगर आप किसी क्लाइंट का ब्लाउज बना रहे हैं तो हमें कितनी लंबाई रखनी है वो हम उनके अकॉर्डिंग रखेंगे। तो देखिए इस तरह से आपको इन इन मेज़रमेंट की ज़रूरत होगी ब्लाउज बनाने के लिए। इसके अलावा स्लीव्स की चौड़ाई और गोलाई भी हम निकालेंगे। देखिए स्लीव की लंबाई भी हम अपने अनुसार रखेंगे और स्लीव्स की चौड़ाई भी क्लाइंट के अनुसार जितनी उनकी चौड़ाई फिटिंग में जितनी चौड़ाई होगी वैसे हम रखेंगे। स्लीव्स की कटिंग भी आपको अलग से मैं इसमें बता दूंगी। तो आइए सबसे पहले हम यहाँ पर theory के बाद हम देख लेते हैं ब्लाउज की drafting. drafting हमें किस प्रकार से करनी है। यहाँ मैंने दो भाग बना रखे हैं, फ्रंट पार्ट की drafting जो है वो अलग कर रखी है और जो बैक पार्ट है हमारा उसकी drafting अलग कर रखी है। तो सबसे पहले हम देख लेते हैं हमारे यहाँ पर बैक पार्ट की drafting, क्योंकि बैक पार्ट की drafting हम सबसे पहले करते हैं, उसके बाद हम फ्रंट पार्ट की drafting करते हैं जब भी हम कपड़े में निशान लगाते हैं। तो सबसे पहले फ्रंट पार्ट, बैक पार्ट देख लेते हैं। बैक पार्ट में हम सबसे पहले देखिए हमारा दो फोल्ड कपड़ा रहेगा, हम कपड़े को दो भाग में फोल्ड करेंगे। फोल्ड करने के बाद जो हमारा बंद भाग रहेगा उसकी तरफ से हम निशान लगाना स्टार्ट करेंगे। बंद भाग की तरफ से सबसे पहले इस तरफ से देखिए ये हमारा बंद भाग है, बंद भाग की तरफ से इस तरफ आड़े में हम, चौड़ाई में हम लगाएंगे शोल्डर का निशान। शोल्डर का निशान हमने लगा लिया साढ़े छः इंच। हमारा शोल्डर यहाँ पर साढ़े छः इंच आया था तो शोल्डर का निशान हमने साढ़े छः इंच लगा लिया। अब इसके बाद यहाँ हमारा शोल्डर का निशान ख़त्म हुआ है। अब इसके बाद लंबाई में हम लगाएंगे आर्म होल का निशान। आर्म होल हमारे यहाँ कितना आया था, साढ़े छः इंच। आर्म होल शोल्डर के हिसाब से आर्म होल कितना रखना है इसका चार्ट भी मैंने अपने वीडियो पे अपलोड कर दिया है, आप जाकर चैनल में देख सकते हैं। देखिए इसके बाद हमारा यहाँ पर आर्म होल का निशान लगाएंगे इस तरफ लंबाई में साढ़े छः इंच हम यहाँ पर नाप कर हमने निशान लगा लिया। अब इसके बाद हमने इस निशान को सीधा कर देना है। सीधा करने के बाद देखिए ये हमने शोल्डर का निशान लगा लिया और ये आर्म होल का निशान लगा लिया। हमें बंद साइड से ही लगाना है, ध्यान रहे हम बंद साइड से शोल्डर का निशान लगाएंगे और ये खुली साइड में आर्म होल का निशान लगाकर इस निशान को ऐसे हमने सीधा कर दिया। अब सीधा करने के बाद हमें सबसे पहले हम यहाँ पर लगाएंगे चेस्ट का निशान। तो चेस्ट का निशान जो हमारा आर्म होल है उसके ठीक नीचे हम यहाँ पर चेस्ट का निशान लगाएंगे। तो चेस्ट हमारे हैं नौ नौ पॉइंट फाइव साढ़े नौ इंच। देखिए अब इसके बाद हम चेस्ट का निशान लगाएंगे। चेस्ट का निशान हम आर्म होल के नीचे, यहाँ आर्म होल के नीचे हम चेस्ट का निशान लगाएंगे। चेस्ट हमारे हैं साढ़े नौ इंच। देखिए चेस्ट हमारे बत्तीस इंच है, बत्तीस इंच का चौथा भाग, बत्तीस इंच का चौथा भाग हमने करा यहाँ पर साढ़े आठ इंच। आठ इंच के अंदर हम लगाएंगे डेढ़ इंच का सिलाई मार्जिन हमारा। इस तरह से देखिए सबसे पहले हम यहाँ चेस्ट का चौथा भाग, चेस्ट हमारे बत्तीस इंच है तो इसका चौथा भाग हमारा जाएगा आठ। आठ के बाद हमने यहाँ पर दो से डेढ़ से दो इंच यहाँ पर सिलाई मार्जिन रखा है। तो इस तरह से आप निशान लगाएंगे, सिलाई मार्जिन भी साथ में लेते जाएंगे। अब हमारा ये चेस्ट का निशान होगा। अगर आपके चेस्ट चौंतीस इंच है तो आप चेस्ट का चौथा भाग साढ़े आठ इंच प्लस उसमें डेढ़ या दो इंच का सिलाई मार्जिन लेंगे। अगर आपके चेस्ट इस तरह से अट्ठाईस के हैं तो आप सात इंच यहाँ पर चेस्ट का लगाएंगे और सात इंच के बाद दो इंच यहाँ पर एक्स्ट्रा लेंगे सिलाई मार्जिन के लिए। अब हमारा आ जाता है कमर। देखिए कमर हमारी सबसे पहले लंबाई पर हमें निशान लगाना ही है कि लंबाई हमारी सबसे, जो हमारी रेडी लंबाई चाहिए उसमें एक इंच प्लस कर कर हम निशान लगा देंगे लंबाई पर। जैसे मैंने यहाँ पर लंबाई हमारी रेडी हमें चौदह इंच चाहिए तो हमने यहाँ पर पंद्रह इंच पर निशान लगा लिया है। अब इसके बाद हमारी कमर आ जाती है। ये वाला जो हिस्सा है हमारा कमर का है, तो कमर हमारी कितनी है, तीस इंच है यहाँ पर। तो कमर हमारी तीस इंच है, तीस इंच का चौथा भाग साढ़े सात इंच, साढ़े सात इंच हमने यहाँ पर निशान लगाया। इसके बाद डेढ़ इंच हम यहाँ पर सिलाई मार्जिन लेंगे, यहाँ पर एक्स्ट्रा सिलाई मार्जिन लेंगे डेढ़ इंच का, तो डेढ़ इंच हमने यहाँ पर निशान लगा दिया। जो टोटल हमारी कमर की लंबाई हो गई है वो है नौ इंच, साढ़े सात इंच तो हमारा फिटिंग रहेगा सिलाई का और प्लस हमारे सिलाई मार्जिन डेढ़ इंच लिया है तो जो हम पूरी कमर का निशान लगाएंगे वो नौ इंच पर लगाएंगे। इस तरह से देखिए हमने यहाँ पर चेस्ट का निशान लगाया है और कमर का निशान, और इसको हम यहाँ से मिला लेंगे, इसको सीधा हम यहाँ पे मिला लेंगे खुली भाग की तरफ से। अब देखिए ये हमने शोल्डर का, आर्म होल का, चेस्ट का प्लस हमने यहाँ पर कमर का निशान भी लगा लिया है। अब इसके बाद हमारा जो बैक पार्ट में जो रह जाता है वो है नेक। नेक हम लगाएंगे, नेक की चौड़ाई हमने इस तरह देखिए बंद भाग में जहाँ हमने शोल्डर का निशान लगाया है, शोल्डर में से ही हम नेक निकालेंगे। नेक का एक्स्ट्रा मार्जिन हम नहीं रखेंगे, जितना हमने शोल्डर लगाया है उसी के अंदर से हम नेक को निकालेंगे। तो बंद भाग की तरफ से इस तरह चौड़ाई में नेक की जो चौड़ाई रहेगी वो हम रखेंगे तीन इंच और लंबाई हम अपने अनुसार रखेंगे या क्लाइंट के अनुसार कि कितनी लंबाई उन्हें चाहिए। बैक की जो नेक रहता है उसकी लंबाई हम अपने अपने अनुसार आठ इंच, नौ इंच या अगर आप छोटा पहनते हैं तो छः इंच, चार इंच जो भी आपको रखना है वो आप रख सकते हैं। तो इस तरह से हमने यहाँ पर बैक पार्ट में पूरे निशान लगा लिए हैं और बैक पार्ट में हमें इतने ही निशान लगाने हैं। इस तरह से आप यहाँ पर इसका ड्राफ्ट बना सकते हैं। ये बैक पार्ट हमारा है जो पूरा रेडी हो गया है। देखिए अब हम यहाँ पर आगे आ जाते हैं हमारे फ्रंट पार्ट पर। तो फ्रंट पार्ट में हमें क्या करना है, जैसे हमने बैक पार्ट बनाया है वैसे ही सेम हमें फ्रंट पार्ट भी बना लेना है। फ्रंट पार्ट में हम बस डिफरेंट इतना रहेगा कि जो आगे वाले भाग में हम यहाँ पर टक्स लगाने वाले हैं। ये हमारा सादाब्लाउज है, इसमें हम किसी प्रकार की योक पट्टी वगैरह नहीं लगाने वाले हैं। तो हम यहाँ पर फ्रंट भाग में इस तरह से पाँच इंच का टक्स लगाएंगे। पाँच इंच का टक्स हमें यहाँ पर लगाना है। तो देखिए सबसे पहले हमने यहाँ पर जैसे बैक पार्ट में ली थी लंबाई ले लेनी है, पंद्रह इंच हमने यहाँ पर लंबाई ले ली है। लंबाई लेने के बाद बंद भाग की तरफ से हम शोल्डर का निशान लगाएंगे। शोल्डर हमारे यहाँ है साढ़े छः इंच। साढ़े छः इंच के बाद हमने आर्म होल का निशान भी लगा लिया है, जिस तरह से हमने बैक पार्ट में साढ़े छः इंच का निशान लगाया था। और इसके बाद आर्म होल की गोलाई दे देंगे। अब आर्म होल की गोलाई हमें कैसे देनी है, बैक पार्ट में हम आर्म होल की गोलाई देंगे एक पॉइंट पाँच फाइव इंच, यानी कि डेढ़ इंच की गोलाई जो है बैक पार्ट में देनी है, क्योंकि जो पीछे का हिस्सा रहता है वो चौड़ा होता है और आगे जब हम आर्म होल में गोलाई देंगे तो उसमें हम पौन इंच कम कर लेंगे या एक या सवा इंच की ही गोलाई देंगे। पीछे के भाग से हमें कम देनी है, आगे के भाग में आर्म होल की गोलाई। तो इस तरह सवा इंच की गोलाई हम यहाँ पर आगे वाले भाग में देंगे। देखिए इस तरह से आर्म होल की गोलाई देने के बाद हम चेस्ट का चौथा भाग प्लस उसमें डेढ़ या दो इंच मार्जिन का रखकर निशान लगा देंगे। और उसके बाद कमर में भी हमें कमर का चौथा भाग प्लस डेढ़ इंच मार्जिन कर कर निशान लगा देना है।
और फ्रंट भाग में हमें गले की जो चौड़ाई है, गले की चौड़ाई हम फ्रंट और बैक में दोनों एक जैसी रखेंगे। तीन इंच की हमने यहाँ चौड़ाई ली है। अगर आपको ज़्यादा चौड़ा नहीं चाहिए, ब्रॉड गला नहीं चाहिए तो आप ढाई इंच भी रख सकते हैं। यहाँ पर देखिए हमने आगे वाले जो गले की लंबाई रहेगी वो आपको यहाँ पर मिनिमम जो लंबाई होती है वो सिक्स इंच होती है। अगर आप चाहें तो इससे छोटा कर सकते हैं या फिर आप बड़ा कर सकते हैं आपके अकॉर्डिंग, लेकिन आपको जितनी लंबाई होती है अधिकतर आगे के गले की लंबाई वो छः इंच होती है, तो आपको इस तरह से छः इंच blouse की लंबाई रखनी है आगे के गले की। और इसके बाद हमें टक्स कैसे लगाना है, टक्स हम लगाएंगे ये जो दोनों हमारे शोल्डर होते हैं इनके बीच में सेंटर में एक टक्स लगेगा हमारे फ्रंट भाग में। फ्रंट भाग में हम जो दोनों शोल्डर है इनको हाफ हाफ करके इसके सेंटर में हम पाँच इंच लंबा और एक इंच चौड़ा इस तरह से टक्स लगाएंगे। तो देखिए इस तरह से बहुत ही सिम्पल ब्लाउज है, सादाब्लाउज है, हमें किसी तरह से हमें किसी कटिंग नहीं करनी है, ना ही रोक पट्टी लगानी है। हम सिर्फ इसमें दो टक्स लगाएंगे, दो आगे वाले भाग में और पीछे वाले भाग में। पीछे वाले भाग में भी इस तरह से शोल्डर को, शोल्डर के सेंटर में हम जो टक्स लगाते हैं वैसे ही हमें टक्स यहाँ पर लगाने हैं। तो इस तरह से देखिए हमारी यहाँ पर drafting और theory दोनों कंप्लीट हो गई है। आप इस तरह से इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं और आप इसी तरह से जो आपकी सिलाई बुक है वो तैयार कीजिए theory की। I hope आपको मेरा ये video pasand aaya होगा। अगर आपको मेरा video pasand aaya तो video को like kijiye और mere channel को subscribe kijiye। Thank you for watching.